अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बेटा आज का हमारा टॉपिक है prokaryotic and eukaryotic organism, उनमें डिफरेंस। तो बेटा प्रोकैरियोटिक और you Eukaryotic organism में क्या डिफरेंस होता है वो हम देखते हैं। तो बेटा मैंने यहाँ पे क्वेश्चन के ऊपर लिखा है इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। इंपॉर्टेंट बेटा इसलिए लिखा है क्योंकि ये बोर्ड में बहुत दफ़ा ये लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है। मेरे पास एक बेटा बोर्ड का एक पेपर है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखें लॉन्ग क्वेश्चन जो आए हुए हैं, ये 2015 का पेपर है, ठीक है बेटा। तो इसमें ये देखें जो लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है B part, differentiate between prokaryotes and eukaryotes. तो बेटा ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आया हुआ, तो आप लोग समझ सकते हैं ये कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आपने ध्यान से समझना है, ठीक है बेटा। तो हम बेटा सबसे पहले हम आते हैं प्रोकैरियोट जो Eukaryotic जो सेल्स हैं उनमें चार तरह के डिफरेंस हमारे पास होते हैं। एक तो है न्यूक्लियस का डिफरेंस होता है, ऑर्गेनेलिज का डिफरेंस होता है, साइज़ का डिफरेंस होता है और सेल का डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले बेटा हम न्यूक्लियस की तरफ आते हैं। बेटा प्रोकैरियोटिक हम पढ़ चुके हैं, हम बार बार पढ़ चुके हैं। प्रोकैरियोटिक वो ऑर्गेनिज्म है जिनमें वाज़ेह न्यूक्लियस नहीं होता, और you Eukaryotic organisms होते हैं उनके अंदर वाज़ेह न्यूक्लियस मौजूद होता है। तो मेरे ख्याल में अब ये आप लोगों को पहला पॉइंट पढ़ाने की इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हम बार बार डिस्कस कर चुके हैं। दूसरे पॉइंट्स की तरफ आएँ, अदर ऑर्गेनेलिज। बेटा other organelles mean mitochondria, ribosome, endoplasmic reticulum. ये बेटा आप ये जहन में रखें, जहाँ पे ट्रू न्यूक्लियस होगा ना या बिल्कुल वाज़ेह न्यूक्लियस होगा, वहाँ पर ही ये सारी की सारी organelles, Golgi apparatus, endoplasmic reticulum, mitochondria available होंगी। लेकिन जहाँ पर ये वाज़ेह तौर पर न्यूक्लियस मौजूद नहीं है ना, तो वहाँ पर ये हमारे पास ये ऑर्गेनेलिज मौजूद नहीं होंगी। तो यहाँ पर देखें Eukaryotic cells have membrane bound organelles like mitochondria, Golgi apparatus, endoplasmic reticulum, ठीक है बेटा। वगैरह Eukaryotic सेल्स में ये ऑर्गेनेलिज मौजूद होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि इनमें वाज़ेह न्यूक्लियस होता है। Which such membrane bound organelles are not present in prokaryotic cell, ठीक है, प्रोकैरियोटिक में ये मौजूद नहीं होती। The ribosomes of eukaryotic cells are larger in size as compared to the ribosome of prokaryotic cell. अब बेटा वो कह रहा है Eukaryotic organisms है उनका जो साइज़ है वो बड़ा होता है और जो प्रोकैरियोटिक उनका साइज़ कम होता है। नीचे उन्होंने पॉइंट लिखा हुआ है, यहाँ पे देखें साइज़ वाला, तो कह रहा है Eukaryotic सेल्स है on average terms time ten times larger. क्या कह रहे हैं वो यहाँ पे बेटा, ten time larger than prokaryotic cell, यानी कि जो Eukaryotic का राइबोस जो हमारे पास Eukaryotic organisms होते हैं उनका हमारे पास जो राइबोसोम का साइज़ है वो प्रोकैरियोटिक से दस गुना बड़ा होता है। यहाँ पे देखें मैंने ये कुछ लिखा है, प्रोकैरियोटिक का बेटा होता है सेवेंटी एस का। एस मीन बेटा स्वेडबर्ग एक साइंसदान, तो उसने अपने नाम से ही इसका वेट यानी कि दिया है ऐसे ये वेट करने का तरीका, यानी कि जो प्रोकैरियोटिक्स होते हैं उनके अंदर सेवेंटी एस का क्या होता है, राइबोसोम होता है, और जो Eukaryotic organism होते हैं उनमें एटी एस का राइबो राइबोसोम होता है। तो देखें इनमें डिफरेंस कितने का है, टेन का। तो इसलिए हम कहते हैं जो Eukaryotic organism उनमें टेन टाइम राइबोसोम बड़ा होता है प्रोकैरियोटिक की निस्बत। तो होपफुली आपको इसकी समझ आ गई होगी। उसके बाद है बेटा हमारे पास सेल वॉल, ठीक है। तो बेटा जो Eukaryotic organism उनकी सेल वॉल किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है, सेलुलोज की। तो सेलुलोज किस किन में पाया जाता है, प्लांट्स में। तो आप लोगों से एमसीक्यू पूछा जा सकता है सेलुलोज किन में पाया जाता है, तो आपने क्या बताना है, प्लांट्स में।
फिर उसके अलावा बेटा फंजाई भी हमारे पास Eukaryotic organism है। फंजाई की सेल वाल किस चीज़ की बनी होती है? काइटन की। तो बेटा ये भी एमसीक्यू पूछा जा सकता है, बताएं फंजाई की सेल वाल किसकी बनी होती है, तो आपने बताना है काइटन की। अब बेटा हम आते हैं Prokaryotic organism की तरफ। तो बेटा Prokaryotic organism में सिर्फ बैक्टीरियाज आते हैं, तो इनकी सेल वाल बेटा किस चीज़ की बनी होती है? पेप्टाइडोग्लाइकिन। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे पेप्टाइडोग्लाइकिन किस चीज़ का एब्रीवेशन है, तो बेटा यहाँ पे देखें जो लफ्ज़ पेप्टाइड है ये लिखना है अमाइनो एसिड से, ठीक है। जब अमाइनो एसिड आपस में मिलते हैं तो पेप्टाइड लिंकेज बनाते हैं, ठीक है। तो peptide mean amino acid, glycan mean glucose या शुगर। तो जब अमाइनो एसिड्स और शुगर आपस में कंबाइन होते हैं तो वो क्या बना देते हैं? पेप्टाइडोग्लाइकिन, ठीक है। तो जो बैक्टीरिया की सेल वाल है या Prokaryotic की सेल वाल है वो किसकी बनी हुई है? पेप्टाइडोग्लाइकिन की। तो होपफुली आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। तो इसको आपने अच्छे तरीके से करना, बहुत ही ही इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है ये आप। अल्लाह हाफिज़।